हेलो काईज, वेलकम डूट अगियास वीडियो चैनल और कैस फाइनल इतना वेट कराने के बाद पोको ने अपना X2 इंडिया में लौच कर दिया है वीडियो चैनल पर दाल चुका और नहीं देखे हो यह वीडियो के बाद में आप जाके चेक आउट कर सकते हो पिन कमेंड में और डिस्किप्शन में वो वीडियो का लिंक पर दे दूँगा काफी पॉइंट टू पॉइंट बतायो चेक आउट करोगे तो आपके जो सारी कन्फियन है वो दूर हो जाएंगे चलिए अब यहाँ पर यह वीडियो के एकर आप बात करें यहाँ पर जो आपको मैंने एक हफ़ते पहली बता दिया था यह जो रेड्मी के 30 का जो 4G वेरियंट चाइना में लॉँच वा था वही आपको पोको एक्स टू जो है आइडेंटिकल इंडिया में दिखने को मिलेगा बहुत सारे लोग यार एगरी नहीं कर रहे थे लेकिन आप फाइनली आ चुका है लाँच हो चुका है तो आप देख सकते हो सेम टू सेम आपको फोन दिखने को मिलता है अब यहाँ पर प्राइस पॉइंट बताने से पहले यहाँ पर डिस्प्ले दिया गया है रहाम इस टोप आप दे लाइन मोडल इसमा आट जीबी की रहाम दोसो चपन जीबी स्टोइज आपको दिखने को मिलती है हाइबिड स्रोट का यहाँ पर सपोर्ट दिया गया है UFS 2.1 का स्टोइज टाइप दिया गया है वो जो रैम टाइप है वो आपको LPDDR4X का दिखने को मिल जाता है परफॉर्मंस की बात करें तो यहाँ पर भी आपको Snapdragon का 730G देखने को मिलता है यूँकि 8NM टेक्नलोजी पर बेस्ट है अगर हम बात करें कैमरास के बारे में जो कि एफोन का हालेटिंग फीचर है यहाँ पर आपको 64MP का Quad Camera का सेटप मिलता है जो प्रामेरी सेंसर है वो आपको Sony का IMX686 का सेंसर देखने को मिलता है 8MP का Ultra Wide Angle Lens है 2MP का Depth सेंसर है और 2MP का Macro Lens देखने को मिल जाता है 4K 30fps तक आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो एस वेलेस 960fps सक आपको Slow Motion का सपोर्ड भी देखने को मिलता है Front Facing Camera यहाँ पर अपको Dual Camera का Setup मिलता है 20MP का आपको Primary Sensor मिल जाता है एस वेलेस 2MP का Depth संसर देखने को मिलता है Android Version और UI की अगर हम बात करें तो Out to the Box Android 10 देखने को मिल जाता है और यह आपका MiUI 11 पर चलता है और Poco Launcher आपको उपर से दे दिया जाता है एस वेलेस संसर की बात करें तो यहाँ पर आपको सारे संसर देखने को मिल जाते है इंक्लूदिंग Side Mounted Fingerprint Scanner है, Face Unlock का Feature भी है और IR Blaster का भी यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिलता है Better Life के अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको 45,000 इमेज की Massive Battery मिल जाती है एस वेलेस आपको Type-C का पोर्ट मिल जाता है और 27W के आपको Fast Charging का Support मिल जाता है जोके Out of the Box और Box के अंदर Charger मिल जाता है चुके मेरे इसाफ से काफी बढ़िया बात है तो जल्दी से मैं आपको Specification बता दिया अब Price Point के अगर हम बात करें और मेरे Honest Opinion की भी बात करूँगा Price Point की बात करें जो बेस फिरिंट है 664 इंडिया में आपको मिल जाएगा तकरीबन 16,000 रुपे की Price Point पे जो 6128G वाला विरियंट है वो आपको 17,000 रुपे में मिल जाएगा और यार मतब शौमीने रियली में जो एक कमाल करके रख दिया है क्योंकि आपको बिल कॉलिटी भली ये Redmi 880 का 4G विरियंट है वो तो में को अंदर से ऐसा था कि है कुछ नया डिवाइज आता लेकिन स्टिल जो भी लॉंच करें प्राइस पॉंट देखते वे मेरे जो दिल है बहुत ही अच्छा में को अंदर से फील हो रहा है क्योंकि बिल कॉलिटी अच्छी है डिस्प्ले 120 हर्ट्स का रिफ्रेश्टेट ये प्राइस पॉंट पे अन्बिलीवेबल है आपको 6GB RAM से स्टार्टिंग विरेंट मिल रहा है जो के अगेन काफी विडिया बात है कैमराज आपको टॉप अफ दे लाइन देखने को मिल रहा है परफॉरमस आपको डीसेंट मिल रही है आयर ब्लस्टर है और बैटी लाइफ अच्छी है सबसे जो बैस विरेंट है वो 6GB RAM 118GB वाला लेना 14GB को मैं बोलूँगा स्किप कर दो अगर आप हाई है हेवी गेमर भी हो और नहीं भी हो तो भी मैं बोलूँगा मैं 118GB ले लेना ज्यादा टाइम के लिए यहाँ पर काम आएगा अब over all अगर देखा जाए तो Xiaomi ने मतलब Xiaomi बोल रहा हूँ Poco ने मतलब धमाल कर दिया है definitely purchase कर सकते हो कमी के बारे में बात करें तो hybrid short दे दिया यह चीज मुझे अच्छी नहीं लगी है ऐस जो लेस आप बोल सकते हो कि AMOLED डिस्प्ले नहीं है यह भी थोड़ा मुझे कम लगा otherwise यह perfect smartphone है और एक चीज में आपको title पर आपने thumbnail वागरा पर देखोगे कि जादा खुछ मत होना यह मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि value for money device है अब बेसिकली Poco अलग हो चुका लेकिं Xiaomi अभी अभी आप समझ सकते हो अंदर से Xiaomi है और यहाँ पर यह 11 February से flash sale पर जाने वाला है और Redmi Note 8 Pro को ले लो Note 7 Pro को ले लो Note 5 Pro को ले लो या Poco F1 को भी अगर आप लेते हो तो flash sale पहली बार Xiaomi का value for money device आता है तो आप सभी को पता है वही एक दो second का खेल रहता है और यहाँ पर phone out of stock हो जाता है तो definitely यह phone भी value for money है बहुत सारे लोग 15-16,000 की जो budget वाले यही phone के लिए जाना पसंद करेंगे और यह phone भी out of stock हो जाएगा तो मैं आप लोगों को बता दूँ यह बहुत ज़्यादा black marketing भी in future आपको देखने को मिलेगी पोको एक्सटू के साथ में तो flip card से जादा से जादा unit यहाँ पर एक तो rebrand वर जने तो जादा unit लाओगे तो जादा से जादा लोगों को यहाँ पर खरीदने का मौका पड़ेगा 16,000 का device 16,000 में अच्छा लगता है क्या मुझे comment section में बताना आपको POCO X2 की price point कैसी लगी क्या POCO X2 लोगे नहीं लोगे आपको क्या K30 का rebrand होके वो आया है तो यह चीद आपको अच्छी लगी price point को देखते वे यह नहीं लगी मुझे ज़रूर बताना नीच्चे मुझे comments में आपको अडियो पसंद आई होगी और कैसा कर आपको अडियो पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलता उसे सेख लिए खेसी वीडियो में जब तक के लिए